Hello everyone, this is Anjali Pandey and welcome to Dev right way educations. मैं यहाँ जीके की सीरीज़ लेके आई हूँ जिसमें चल रहा है टॉपिक ज्योग्राफी और इसमें मैं पढ़ा रही हूँ इंडियन रिवर्स के बारे में। इसके प्रीवियस वीडियो में मैंने मैप के थ्रू इंडियन रिवर्स के बारे में आपको बहुत डिटेल में बताया था, फिर भी थोड़ा सा ओवरव्यू कर लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं हम हिमालय से निकलने वाली नदियों के बारे में। ये नदियाँ कुछ ऐसे आती हैं, गंगा नदी निकलती है और यमुना नदी निकलती है। ऐसे नदियाँ सारी निकलती हैं हिमालयन रेंज से और आके बे ऑफ बंगाल में गिर जाती हैं, जो डेल्टा का निर्माण करती हैं। गंगा नदी इंडिया की सबसे लंबी नदी है, इसकी लंबाई कितनी है? Two five two five kilometres. ये सबसे बड़ी इंडिया की नदी है। और गंगा नदी की सहायक नदी कौन सी है सबसे बड़ी? यमुना नदी। गंगा नदी यमुना नदी से कहाँ पे मिलती है? प्रयागराज में, जहाँ पे गंगा यमुना और जो विलुप्त विलुप्त है संगम, सॉरी जो विलुप्त है सरस्वती, गंगा यमुना और सरस्वती का संगम होता है। यहीं पे बारह साल में कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। अब नेक्स्ट देखते हैं कि यहाँ से मानसरोवर झील जो है कैलाश पर्वत के पास, कैलाश पर्वत के पास मानसरोवर झील से ब्रह्मपुत्र नदी निकलती है, जो पश्चिम बंगाल में गंगा नदी से मिल जाती है और डेल्टा का निर्माण करती है। उसके बाद ये दोनों नदियाँ आपस में मिलके बे ऑफ बंगाल में गिर जाती हैं। यहाँ पे ये डेल्टा का निर्माण करती हैं। ये जितनी भी नदियाँ हैं ये हिमालयन रेंज की, ये डेल्टा का निर्माण करती हैं। अब आइए देखते हैं थोड़ा सा प्रायद्वीपीय भारत की नदियों के बारे में या साउथ इंडियन रिवर्स के बारे में। साउथ इंडियन जो रिवर्स हैं मेनली पश्चिमी घाट से निकलती हैं और ये लंबे मार्ग तय करती हैं, मतलब इधर से डायरेक्ट पूरा इतना लंबा मार्ग तय करते हुए बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं और अपने मुहानों पे डेल्टे का, डेल्टा का निर्माण करती हैं। मैक्सिमम नदियां जो हैं भारत की जो बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं डेल्टा का निर्माण करती हैं। और कुछ एक नदियां हैं जैसे नर्मदा नदी और ताप्ती नदी, ये दोनों नदियां अरेबियन सी में गिरती हैं और ये एस्चुरी का निर्माण करती हैं। डेल्टा के बारे में और एस्चुरी के बारे में ऑलरेडी मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको बता रखा है कि डेल्टा क्या होता है, एस्चुरी क्या होता है। ये जो नदियाँ होती हैं काफ़ी छोटा मार्ग तय करती हैं और ये भ्रंश भ्रंश घाटियों से बहती हैं। ठीक है, आइए कुछ और चीज़ें देख लेते हैं। ये तो हो चुका, नेक्स्ट देखते हैं। हाँ देखिए ये मैप है, इसी मैप के थ्रू मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में समझा रखा है इंडियन रिवर्स के बारे में। बाकी कुछ और जानना होगा तो आप प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। मानसरोवर झील से निकलती है ब्रह्मपुत्रा नदी सुनबरी जो है ब्रह्मपुत्र की सबसे बड़ी सहायक नदी है। उसके बाद ये जो गंगा नदी है, इसमें बहुत सारी नदियाँ जो हैं, सहायक नदियाँ, वो आके मिलती हैं बाएं तरफ से, और दाएं तरफ से सिर्फ सोम नदी निकलती है, सोन नदी जो अमरकंटक से निकलती है। अमरकंटक से तीन नदियाँ निकलती हैं, महानदी, नर्मदा नदी और सोन नदी। जो सोन नदी है वो पटना के पास गंगा नदी से मिल जाती है। महानदी बे ऑफ बंगाल में गिरती है और डेल्टा का निर्माण करती है, और जो नर्मदा नदी है वो अरेबियन सी में गिरती है और एस्चुरी का निर्माण करती है। ये जो पूरा ये जो पूरा गंगा का एरिया है इसको क्या कहते हैं? गंगा अपवाह तंत्र, यानी गंगा ड्रेनेज सिस्टम। यहाँ पे गंगा की बहुत सारी सहायक नदियाँ हैं जो कुछ बाएं से कुछ दाएं से आके मिलती हैं, और ये जो पूरा क्षेत्र है उपजाऊ मिट्टी का क्षेत्र बनाती हैं। ये क्षेत्र काफ़ी फसलों के लिए प्रसिद्ध है क्योंकि यहाँ पे उपजाऊ मिट्टी है और फसल फसलें यहाँ पे अच्छे से उपज अच्छी होती है फसलों की। ठीक है, आइए नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं कुछ गंगा के बारे में, क्योंकि गंगा भारत की बहुत ही महत्वपूर्ण नदी है। देखिए, सबसे पहले गंगा का नाम, गंगा नदी पड़ता कहाँ है? वो देवप्रयाग में। जब भागीरथ भागीरथी की स्ट्रीम और अलकनंदा की स्ट्रीम आपस में आके मिलती हैं तो वो दोनों मिलके आपस में गंगा नदी का निर्माण करती हैं। मतलब दोनों नदियाँ मिलके गंगा नदी, दोनों नदियों का नाम पड़ जाता है एक पास जब मिलती हैं जहाँ पे, और उस जगह को कहते हैं देवप्रयाग। अब देखते हैं भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है। भागीरथी नदी गंगोत्री से निकलती है, जो उत्तराखंड में उत्तराखंड में हिमालय का जो भाग है वहाँ गंगोत्री से निकलती है, गोमुख ग्लेशियर यानी गोमुख हिमनद से। भागीरथी देवप्रयाग में आई, अलकनंदा देवप्रयाग में आई, दोनों के स्ट्रीम्स देवप्रयाग में आए और वहाँ पे गंगा नदी, उसका उन स्ट्रीम्स का नाम एक साथ गंगा नदी पड़ा। गंगा नदी ऋषिकेश हरिद्वार तक पर्वतों पहाड़ों पे बहती है और मैदानी भाग में ये हरिद्वार के बाद आती है। और यूपी में ये बिजनौर जो है सीमा पे, यूपी के सीमा पे, यूपी के बॉर्डर पे जो ये डिस्ट्रिक्ट है बिजनौर, वहाँ से ये यूपी में प्रवेश करती है। तो आइए सबसे मेन चीज़ जान लेते हैं, ये सारी चीज़ें ये क्या लिखी हुई है, ये एग्जाम में बहुत आता है। ये जो पिंडर नदी है, नंदाकिनी नदी है, मंदाकिनी नदी है, ये सारी नदियाँ अलकनंदा से मिलती हैं, ठीक है। और ये जो अलकनंदा स्ट्रीम है ये धौली गंगा की स्ट्रीम है। धौली गंगा विष्णु प्रयाग से निकलती है और उसके बाद जब ये आगे बढ़ती जाती है तो राइट साइड से पिंडर नदी मिल जाती है अलकनंदा में। उस जगह को क्या कहते हैं? कर्णप्रयाग। यानी कर्णप्रयाग में पिंडर नदी अलकनंदा नदी से मिलती है, नंद प्रयाग में नंदाकिनी नदी अलकनंदा नदी से मिलती है और रुद्रप्रयाग में मंदाकिनी नदी अलकनंदा नदी से मिल जाती है। और ये सारी नदियाँ मिलके ये अलकनंदा नदी का इस नदी का नाम अलकनंदा, ये सारे स्ट्रीम्स का जो नाम है फिर लास्ट में यहाँ अलकनंदा पड़ जाता है। और ये, ये कहाँ पे होता है? बद्रीनाथ में, ठीक है। बद्रीनाथ में जो धौली गंगा है, सारी नदियाँ मिल जाती हैं और यहाँ बद्रीनाथ है। यानी अगर पूछा जाएगा बद्रीनाथ किस नदी के तट पे है, तो इसका राइट आंसर होगा अलकनंदा नदी के तट पे है। तो यही जो अलकनंदा स्ट्रीम है और जो ये भागीरथी स्ट्रीम है, अलकनंदा और भागीरथी, यही गंगा नदी बन जाती है देवप्रयाग में। तो I think आपको समझ में आ गया होगा। ये सारे प्रयाग, देवप्रयाग, विष्णु प्रयाग, कर्णप्रयाग, नंद प्रयाग और रुद्रप्रयाग, ये सारे पाँचों प्रयाग, इन्हीं को पाँच प्रयाग कहा जाता है। देवप्रयाग में अब भागीरथी अलकनंदा स्ट्रीम मिलती है, विष्णु प्रयाग से धौली गंगा निकलती है, कर्णप्रयाग में पिंडर और अलकनंदा नदी मिलती है, नंद प्रयाग में नंदाकिनी अलकनंदा और रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी। I think आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। इस पे कुछ हम क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर लेंगे एमसीक्यूज़ के थ्रू, तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, थोड़ा कंफ्यूजिंग होता है, इसलिए मैंने इसे आपको फिगर के थ्रू समझा दिया है ताकि कोई भी डाउट ना रहे, कोई भी प्रॉब्लम ना हो। अब देखिए, जो ये पूरी जो गंगा नदी है वो उत्तराखंड, यूपी, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंग, पश्चिम वेस्ट बंगाल और उसके बाद फिर से बांग्लादेश से होते हुए बे ऑफ बंगाल में गिर जाती है। तो इस पूरे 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 जो सारे जो स्टेट्स को ये कवर करती है, तो कहाँ पे कितना मार्ग ये तय करती है, कितनी दूरी तय करती है, तो उत्तराखंड में ये 450 किलोमीटर तय करती है, ठीक है। सबसे ज़्यादा तय करती है उत्तर प्रदेश में हंड्रेड, वन थाउजेंड किलोमीटर्स, चार सौ पाँच किलोमीटर्स बिहार में, और बहुत ही छोटा सा क्षेत्र है गंगा का झारखंड में जो है 40 किलोमीटर, और टोटल 520 किलोमीटर ये वेस्ट बंगाल में तय करती है। तो इस तरह गंगा की टोटल लेंथ, टोटल लंबाई 25-25 किलोमीटर हो गई, यानी 2525 किलोमीटर हो गई। और ये भारत की सबसे महत्वपूर्ण नदी है, सबसे लंबी नदी है। इस नदी के आसपास का जो भी क्षेत्र है काफ़ी उपजाऊ है। यहाँ पे, यहाँ पे उपजाऊ मिट्टी के कारण यहाँ पे जो खाद्य फसलें हैं उनका उपज बहुत अच्छा होता है। और ये जो पूरा गंगा नदी अपवाह तंत्र है, गंगा ड्रेनेज सिस्टम, ये इंडिया का सबसे बड़ा ड्रेनेज सिस्टम है। तो I think Ganga के बारे में जितने भी फैक्ट्स हैं, जितने भी इंपॉर्टेंट टाइप्स, टॉप, टाइप्स, मतलब जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, फैक्ट्स हैं, आपको बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। आइए अब हम एमसीक्यू सॉल्व करते हैं, ठीक है। चलिए एमसीक्यू शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, आदि शंकराचार्य द्वारा स्थापित चार पीठों में से एक कहाँ पर स्थित है? ठीक है, पहला क्वेश्चन है बद्रीनाथ, दूसरा केदारनाथ, तीसरा प्रयागराज, चौथा देवप्रयाग। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? बद्रीनाथ। इसका राइट आंसर होगा बद्रीनाथ। केदारनाथ में आदि शंकराचार्य की सभा समाधि है और आदि शंकराचार्य द्वारा जो स्थापित चार पीठ हैं ये भारत की चारों दिशाओं में स्थापित किए गए हैं, उत्तर दिशा में, दक्षिण दिशा में, पूरब और पश्चिम दिशा में। उत्तर दिशा वाला जो पीठ है वही बद्रीनाथ है, इसको ज्योतिर्मठ कहते हैं। दक्षिण दिशा वाला है वो है श्रृंगेरी मठ, ये कहाँ पे है? रामेश्वरम में। गोवर्धन मठ है उड़ीसा में, उड़ीसा में कहाँ पे? पुरी, पुरी में। पुरी किस लिए फेमस है? जगन्नाथ भगवान के लिए, और ये जगन्नाथ भगवान से ही संबंधित है गोवर्धन, गोवर्धन मठ। उसके बाद जो चौथा है वो है शारदा मठ, ये कहाँ पे है? गुजरात में, द्वारका में। शारदा मठ द्वारका में है गुजरात में, ज्योतिर्मठ बद्रीनाथ में है, गोवर्धन मठ उड़ीसा के पुरी में है और श्रृंगेरी मठ रामेश्वरम में है। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा नॉलेज है, इसको आप राइट कर लीजिएगा। और ये जो केदारनाथ है यहाँ पे आदि शंकराचार्य का समाधि है। नेक्स्ट वन, अलकनंदा और पिंडर का संगम कहाँ होता है? अलकनंदा पिंडर नदी कहाँ मिलती है बताइए? कर्णप्रयाग। नेक्स्ट क्वेश्चन, भागीरथी नदी निकलती है गोमुख से, गंगोत्री से, विष्णु प्रयाग से, रुद्रप्रयाग से। तो भागीरथी निकलती है गोमुख ग्लेशियर, जो गोमुख हिमनद है ग्लेशियर, वहाँ से भागीरथी नदी निकलती है और उस स्थान को गंगोत्री कहते हैं। तो इसका राइट आंसर अगर गोमुख और गंगोत्री दोनों दिया होगा तो हम गोमुख लगाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, बद्रीनाथ का प्रसिद्ध मंदिर स्थित है अलकनंदा नदी के तट पर, भागीरथी नदी के तट पर, गंगा नदी के तट पर और मंदाकिनी नदी के तट पर। इसका राइट आंसर क्या होगा? अभी मैंने आपको समझाया था, अलकनंदा नदी के तट पर। इनमें से कौन सी गंगा की सहायक नदी उत्तर वाहिनी है? उत्तर वाहिनी मतलब कौन सी नदी दाहिने से आके मिलती है। सारी नदियां तो गंगा में बाएं से आके मिलती हैं, लेकिन ये जो सोन नदी है जो अमरकंटक में है, अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती है, ये गंगा नदी में उत्तर की तरफ से आके, उत्तर की तरफ से मतलब दाहिने के साइड से आके निकलती है। ठीक है, मिल जाती है दाहिना।
दाहिने के तरफ से गंगा की सहायक नदी है सोन नदी, और बाकी सारी जो नदियां हैं कोसी, गंडक, घाघरा, ये सारी नदियां बाएं तरफ से गंगा में मिलती हैं। सारी गंगा की सहायक नदियां हैं। सोन नदी अमरकंटक की पहाड़ियों से निकलती हैं। नेक्स्ट वन, यारलुंग जंग जंगबो नदी को इंडिया में किस नाम से जाना जाता है? सिंधु, ब्रह्मपुत्र, महानदी, गंगा। राइट आंसर होगा ब्रह्मपुत्र। ठीक है, नेक्स्ट वन, मानस नदी किस नदी की उपनदी है? ये जो मानस नदी है ये ब्रह्मपुत्र की ही उपनदी है। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां दिबांग, कमेत, लोहित, ये सारी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं। ठीक है, इसको याद कर लीजिएगा, all of above. Next one, Teesta नदी का उद्गम स्थल है तिब्बत, सिक्किम, रंगीत, असम। तो तीस्ता नदी का जो उद्गम स्थल है ये सिक्किम है। सिक्किम से तीस्ता नदी निकलती है और ये ब्रह्मपुत्रा की सहायक नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर्मदा घाटी किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच स्थित है? Satpura, Vindhyachal, second option Maikal Amarkantak, third Aravalli Satpura, fourth Maikal और अरावली। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? सतपुड़ा और विंध्याचल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी नदी डेल्टा का निर्माण नहीं करती है? अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही समझाया था, महानदी, गोदावरी, कावेरी, नर्मदा। तो ये जो नर्मदा नदी है ये डेल्टा का निर्माण नहीं करती है, ये एस्चुरी का निर्माण करती है। और ये जो ऊपर की तीन नदियां हैं ये डेल्टा का निर्माण करती हैं। ये तीनों नदियां बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं और ये जो नर्मदा नदी है अरेबियन सी में गिरती है। ठीक है, नेक्स्ट वन, कौन सी नदी रिफ्ट वैली में प्रवाहित होती है? रिफ्ट वैली मतलब भ्रंश घाटी या अपभ्रंश घाटी। अपभ्रंश घाटी क्या होता है? अपभ्रंश घाटी यह होता है जो भी पठार हैं या पहाड़ हैं उनके जो ढाल हैं, जो भी स्लोप हैं, ये नदियां उन स्लोपों का अनुसरण नहीं करती हैं और खुद ही भ्रंश से प्रवाहित होती हैं। यानी जो दो पहाड़ हैं उनको बीच में काट के प्रवाहित होती हैं। ये जो ढाल होते हैं, ये जो स्लोप होते हैं पहाड़ों का, उनका अनुसरण नहीं करती हैं और ये रिफ्ट वैली का इसलिए निर्माण करती हैं। तो इसकी प्रमुख नदी कौन सी है? सोन, ताप्ती नदी। हाँ, ताप्ती नदी और नर्मदा नदी उदाहरण है भ्रंश प्रभावित हो, भ्रंश प्रवाहित होने वाली नदियों के। ठीक है, रिफ्ट वैली से प्रवाहित होने वाली नदियों के उदाहरण कौन से हैं? ताप्ती नदी और नर्मदा नदी। नेक्स्ट वन, किशन गंगा एक सहायक नदी है। झेलम, रावी, सतलज और कावेरी। तो इसका राइट आंसर होगा झेलम। किशन गंगा नदी झेलम की सहायक नदी है।
नेक्स्ट वन, झेलम नदी का उद्गम स्थल कहाँ है? वेरीनाग सोता, महाबलेश्वर, राकसताल झील और अमरकंटक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वेरीनाग सोता से झेलम नदी का उद्गम स्थल है। राकसताल झील से सतलज नदी निकलती है। ठीक है, नेक्स्ट वन, संकोश नदी किसकी सीमा बनाती है? बिहार झारखंड की, उत्तर प्रदेश बिहार की, असम एवं पश्चिम बंगाल की, सिक्किम एवं पश्चिम बंगाल की। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? थर्ड वन, असम और पश्चिम बंगाल की सीमा बनाती है संकोश नदी। नेक्स्ट वन, अध्यारोपित नदी का उदाहरण कौन सा है? चंबल नदी, सोन नदी, दोनों। ये दोनों नदियां अध्यारोपित नदी का उदाहरण है, यानी ये जो भी मार्ग हैं उनका अनुसरण नहीं करती हैं। जो नदियों के मार्ग हैं, जिस मार्ग से नदियां बहती हैं, उन मार्गों का ये दोनों नदियां अनुसरण नहीं करती हैं, इसलिए इन नदियों को अध्यारोपित नदी कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वन, इसमें सुमेल करना है सहायक मुख्य नदियां और सहायक नदियां। वैसे तो जनरल जनरली क्वेश्चन पूछा जाता है जो भी मेन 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 रिवर्स हैं इंडिया के बारे में, लेकिन अगर थोड़ा सा पेपर मॉडरेट आया, थोड़ा सा अगर क्वेश्चन को टफ बनाना चाहेंगे तो जो मेन नदियाँ होती हैं, मेन स्ट्रीम नदियाँ होती हैं, रिवर्स हैं, उनकी सहायक नदियों के बारे में भी पूछ लिया जाता है। तो आइए थोड़ा सा ओवरव्यू कर लेते हैं कुछ नदियों के बारे में और उनकी सहायक नदियों के बारे में। पहला है कृष्णा नदी। तो कृष्णा की सहायक नदी है भीमा, तुंगभद्रा, अमरावती, घाटप्रभा और कोयना। ये सारी जो नदियां हैं ये कृष्णा की सहायक नदी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियां हैं तीस्ता, मानस, सुबनरी। तीस, उसके बाद फिर से थर्ड पॉइंट है गोदावरी। गोदावरी नदी को बूढ़ी गंगा, बृहद गंगा और दक्षिण की गंगा कहा जाता है। इसकी सहायक नदियां हैं इंद्रावती, मंजरा, पेन गंगा, वेन गंगा। गोदावरी की जो सहायक नदियां हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट वन यमुना। यमुना की सहायक नदियां हैं चंबल, केन, बेतवा। यमुना की सहायक नदियों के बारे में तो ऑलरेडी मैंने कल बता रखा है, तो वो सारे भी याद कर लीजिएगा, पाँच छः नदियां हैं। आइए सुबनरी के बारे में जानते हैं। सुबनरी है ये तिब्बत से निकलती है और ये सबसे जो लंबी सहायक नदी है ब्रह्मपुत्र की है, यानी सुबनरी ब्रह्मपुत्र की सबसे लंबी सहायक नदी है। ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियाँ तीस्ता, मानस, सुबनरी हैं। ये चारों इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, सारे सहायक नदियाँ आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में अभी इंडियन रिवर्स के बारे में और भी एमसीक्यूज़ बचे हुए हैं, नेक्स्ट वीडियो में उनको कराया जाएगा। तब तक ये वीडियो को जो भी एमसीक्यूज़ इसमें सॉल्व किए हैं उसको सॉल्व, उसको याद कीजिए, समझिए, और ना समझ में आए तो इसके प्रीवियस वीडियो में जो मैंने मैप बताया है उसके थ्रू समझने की कोशिश कीजिए। सारे क्वेश्चंस इन्हीं वीडियो में से आएंगे, क्योंकि जो भी नदियाँ मैंने लिया है, नदियों से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन मैंने लिए हैं वो सारे बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में इसका सेकेंड पार्ट आएगा इंडियन रिवर्स का। Thank you.